असल जिंदगी में कैसा दिखता था अकबर? जोद अकबर जैसी बॉलिवूड की कई फिल्मों में मुगल सल्तनत के जिल्ले सुभानी जलाल उदीन मुहमद अकबर को बहुत ही खुबसूरती के साथ पेश किया जाता है जिसमें अकबर के विक्तिद्व को भी बहुत ही साथ दिखाया गया है इसी के अलग अकबर को एक चाम, खुबसूरत और रहम दिल राजा की शकल एक्तियार करने की कोशिश की गई है मगर वास्तविक्ता में क्या ये सच है? हमारा बॉलवोड कितना जूटा है, कितना सच्चा उसका अंदाजा आपको जावेद अक्तर के इस इंटेव्यू से साफ तोर पर हो जाएगा जब जावेद अक्तर ने ओन कैमरा कहा था कि इतिहास और फिल्मों में जमीन आसमान का फर्क होता है 1960 में रिलीज होई फिल्म मुगले आसम में अक्बर का किरदार खुद पृत्विराज कपूर ने निभाया था हिंदी टीवी सीरियल जोदा अक्बर में रधर टोकस और आकिरकार मशूर बॉल्लवूर्ट फिल्म जोदा अक्बर में खुद रितिक रोशन अक्बर बने थे मगर वास्तविक्ता में कैसा दिखता था दल्ली का बादशा अक्बर जानेंगे सिर्फ और सिर्फ कथा पर जिसने अपने जिंदीगी में देश बक्ती, दर्मिर पेक्षता, उदारता और अजादी की एक नहीं बल्कि कई मिसाले पेश करी थी हमेशा बॉलिवूर्ट में दिखाया गया है कि अक्बर एक ऐसा राजा था जिसे कभी भी किसी ने शिकस्त नहीं दी थी मगर ये बात सरासर गलत है क्योंकि 1576 में छेड़े हल्दी घाटी युद में अक्बर और महाना प्रताप की फौज आमने सामने थी जहां अक्बर ने आगरा से राणा प्रताप के मुकाबले एक बहुत बड़ा लशकर मेवाड रवाना किया था बावजूद इसके मुगल सेना कभी भी मेवाड के ध्वच को धराशाही नहीं कर पाए इसके बाद कई इतिहासकारों ने अक्बर को एक डरपोख राजा बताया है जिसमें इतनी हिम्मत तक नहीं थी जो हल्दी गाटी के मैदाने जंग में खुद राड़ा प्रताप के सामने आता क्योंकि अक्बर की ओर से मुगल सेना का नेतरेत्व मिर्जा राजामान सिंग ने किया था हल्दी गाटी के युद्ध के बारे में अगर आप जानना चाहे तो इस वीडियो पर अपना भरपूर प्यार दे साधी कमेंट करके भी जरूर बताए अब आते हैं आज के अपने उस सवाल पर कि आखिर कैसा दिखता था दिल्ली का बादशा अकबर मशूर इतिहासकार विंसेंट स्वित अपनी किताब अकबर दा ग्रेट मुगल के पेज नमबर 242 पर लिखते हैं कि अकबर के अव्यक्तित वो कुरूप और भद्दा था क्योंकि उनका संबंद एक जालिम विदेशी परिवार से था इसमित के मुताबिक जीवन के मद्दकाल में अकबर की डील डॉल औसत दरजे की थी उनका कद तकरीबन 5 फूट 7 इंच था अकबर चौडी छाती, पतली कमर और लंबे बाजू के धनी व्यक्ति थे उनके दोनों पैर अंदर की ओर जुके हुए थे चलते समय बादशाग पर अपने बाए पैर को कुछ गसीटा करते थे मानों में लंगडे हो उनका सिर दायकंदे की ओर जुका हुआ था ना कुछ छोटी थी, बीच के अड़ी कुछ उपरी हुई थी नतने ऐसे लगे थे मानों क्रोथ से फूले हुए हो बटर के आदे दाने के आकार का एक मस्ता उनके उपरी होट को थरो से जोडता था उनका रंग सावला था अभी तक मशूर इतिहास का विंसेंट स्मित ने अकबर की जो वैख्या करी है अब उसी के उलट मुगल सल्तनत के वजीर कलम अबू फजल ने अपनी किताब अकबर नामा में अकबर को धर्ती पर सबसे सुन्दर मूर्ती बताया है अकबर नामा में साफ तोर पर लिखा गया है कि अकबर को नशीली चीजों से बहुत प्यार था इसी के अलग मुगल दर्बार के एक इसाई पादरी एक्वा वीवा के मताबिक भी अकबर नशे की हालत में कभी-कभी पागलो जैसी हरकते भी किया करते थे नशे के लिए उनकी हद इतनी थी कि कई बार तो दिवाने आम में अकबर नशे की हालत में भी लुड़कते परते आ जाया करते थे इस सब के अलग अकबर के बारे में बताया जाता है कि अकबर एक दयालू राजा थे जिस पर आगे भी एक वीडियो जरूर बनाई जाएगी लेकिन दोस्तों कि आप लोग जानते हैं कि इसी दयालू राजा ने 1566 में चित्तो और दुर्क पर आकरमण कर 30,000 लोगों को मौत के घाट उतार दिया था अकबर के जिंदगी का एक पहलू ऐसा भी है जब जनता ने उन्हें एक महान और दयालू राजा का खिताब दे डाला था ये वो समय था जब अकबर ने एक नए पंथ दीन ए इलाही की शुरुआत करी थी इस धर्म में हिंदुत्व और इसलाम दोनों ही धर्मों से कुछ न कुछ माननेता ये ली गई थी दोनों ही धर्मों का समावेश कर एक पंथ की स्थापना करी गई थी दीन ए इलाही अकबर का कहना था कि मुगल सल्तरत में जब भी कोई एक दूसरे से मिले तो अल्ला हुआ अकबर कहकर मिले जिसका मतलब ये कता ही नहीं था कि अल्ला सबसे बड़ा है बलगी इसका मतलब तो ये था कि अकबर ही अल्ला है तो कुछ इस किसम का किरदार था बादशा अकबर का लेकिन दोस्तों इस तब पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें और साथ इमेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको मारी समाम वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले बिल सकें क्यामरामैन उमरांसारी के साथ में जैन कथा